नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Roshan Sah Study Point पे। और आज की इस वीडियो में हम समझने वाले हैं ट्वेल्थ क्लास हिस्ट्री का फिफ्टीन चैप्टर, जिसका नाम है sanvidhan ka Nirman. वैसे तो इस चैप्टर के ऊपर मैं आप लोगों को एक वीडियो पहले ही प्रोवाइड करा चुका हूं। अगर आप लोगों ने फर्स्ट पार्ट की वीडियो को नहीं देखा है तो जरूर देखिए, वीडियो का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। देखिए आज का ये जो सेकंड पार्ट की वीडियो है इसमें हम कुल मिला के चार टॉपिक समझने वाले हैं। सबसे पहले हम समझेंगे उद्देश्य प्रस्तावना। ये बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, तीन नंबर में आता है ये टॉपिक, ठीक है। संविधान सभा के सामने आपको पता है जवाहरलाल नेहरू ने क्या किया, उद्देश्य प्रस्ताव पेश किया था। इसकी क्या विशेषताएं हैं इसके बारे में हम जानेंगे। उसके बाद हम सोमनाथ लाहिड़ी की बात करेंगे, जो कि संविधान सभा के एक कम्युनिस्ट सदस्य थे और उनको ऐसा लगता था कि भारतीय संविधान सभा पे ना अंग्रेजों की साया है, मतलब अंग्रेजों द्वारा संविधान सभा को बनाया गया है, ऐसा उनको लगता था। तो ऐसा उनको क्यों लगता था ये भी हम जानेंगे। तीसरे नंबर पे हम बात करेंगे पृथक निर्वाचिका की समस्या। ये भाई आठ नंबर के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन रहने वाला है। आठ नंबर में एक मतलब ये टॉपिक आठ नंबर में आता है, यहाँ से आठ नंबर का क्वेश्चन बनता है इस टॉपिक से, ठीक है। तो पृथक निर्वाचिका को लेकर जो भी वाद विवाद, जो भी तर्क वितर्क नेताओं के बीच में चले थे वो मैं आपको समझाने वाला हूं। उसके बाद हम इस वीडियो के आखिर में समझने वाले हैं एनजी रंगा के बारे में। एनजी रंगा ने अल्पसंख्यक शब्द की व्याख्या किस आधार पर किया था उसके बारे में हम जानेंगे। ये चार टॉपिक आज की इस वीडियो में रहने वाला है। बाकी थर्ड पार्ट की एक वीडियो और बनाऊंगा जिसमें इस चैप्टर को हम कंप्लीट कर लेंगे, है ना, यानी कि तीन पार्ट्स में ही आपका ये चैप्टर कंप्लीट होने वाला है। सो दोस्तों वीडियो में आगे बढ़ने से पहले मैं आप लोगों को बता देना चाहूंगा कि आप लोग देख रहे हैं आप लोगों का अपना यूट्यूब चैनल जिसका नाम है Roshan Sah Study Point, ठीक है। अभी तक आप लोगों ने अगर इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो भाई करो ना यार, क्यों इतनी मेहनत करवाते हो मेरे से यार, बोलना पड़ता है हर वीडियो में तुम लोगों को बोलता हूँ। सब्सक्राइब नहीं किया है सब्सक्राइब करो, वीडियो को हर एक वीडियो को लाइक किया करो, शेयर करो दबा के वीडियो को, ताकि थोड़ा सा मोटिवेशन मेरे को भी वीडियो बनाने के लिए मिले, ठीक है। चलिए आगे हम टॉपिक को समझना स्टार्ट करते हैं। सो सबसे पहले हम बात करते हैं उद्देश्य प्रस्तावना के बारे में। आपको पता है कि संविधान सभा के सामने जो ये उद्देश्य प्रस्ताव जो पेश किया था वो जवाहरलाल नेहरू के द्वारा पेश किया गया था और तेरह दिसंबर उन्नीस सौ छियालीस को जवाहरलाल नेहरू ने उद्देश्य प्रस्ताव पेश किया था। अब भैया ये उद्देश्य प्रस्ताव है क्या? देखिए उद्देश्य प्रस्ताव एक ऐसा प्रस्ताव है जिससे हमें पता लगता है कि भाई हमारे भारतीय संविधान को क्यों बना, बना मतलब क्यों बनाया जाएगा, भारतीय संविधान को बनाने का मेन पर्पस क्या है, उसका उद्देश्य क्या है, ये हमें किससे पता लगता है? उद्देश्य प्रस्तावना से ही पता लगता है, ठीक है। तो यह एक ऐतिहासिक प्रस्ताव था जिसमें स्वतंत्र भारत के संविधान के जो मूल आदर्श थे, मतलब कि इसका क्या आदर्श रहेगा, इसकी रूपरेखा क्या रहेगी, इसको प्रस्तुत किया गया। और इसमें क्या था, एक ऐसा फ्रेमवर्क सुझाया गया था जिसके तहत संविधान का कार्य आगे बढ़ने वाला था। अब यहाँ पे भैया फ्रेमवर्क का मतलब क्या है? फ्रेमवर्क का मतलब होता है रूपरेखा, है ना, मतलब ये संविधान का रूपरेखा क्या है, संविधान किस प्रकार का है, ये किसमें सुझाया गया था, उद्देश्य प्रस्ताव में ही ये बातें बताई गई थी। तो संविधान सभा में उद्देश्य प्रस्ताव को पेश किया जवाहरलाल नेहरू ने और इसमें वो सारी रूपरेखाएं प्रस्तुत की गई थी जिसके माध्यम से संविधान का कार्य आगे बढ़ने वाला था। मैं आपको पहले ही बता दिया, उद्देश्य प्रस्ताव को पेश करने का मेन पर्पस यही था कि जो भारतीय संविधान सभा के जो सदस्य हैं उनको ये पता चल सके कि भाई भारतीय संविधान को हम क्यों बना रहे हैं।
अब देखिए इसमें क्या था, उद्देश्य प्रस्ताव में क्या था, भारत को एक स्वतंत्र संप्रभु गणराज्य घोषित किया गया। स्वतंत्र संप्रभु गणराज्य का मतलब क्या है कि भारत किसी का गुलाम नहीं है, है ना। भारत का जो सत्ता है ना वो भारतीय लोगों के पास है, हम लोगों के पास है। तो इसमें भारत को स्वतंत्र संप्रभु गणराज्य घोषित किया गया। नागरिकों को न्याय, समानता, स्वतंत्रता का आश्वासन दिया गया था, ठीक है। इसके अलावा यह वचन भी दिया गया था कि जो अल्पसंख्यक है, जो पिछड़े वर्ग के लोग हैं, है ना, जो दमित लोग हैं, अन्य पिछड़े वर्ग के लोग हैं, उन सभी के लिए भारत में एक रक्षात्मक प्रावधान किए जाएंगे। तो ये सारी बातें किसमें कही गई थी, उद्देश्य प्रस्तावना में कही गई थी, ठीक है। तो I hope कि आप लोग उद्देश्य प्रस्तावना को समझ गए होंगे, उद्देश्य प्रस्ताव की जो भी बातें हैं आप लोगों को समझ में आ गई होगी। अब हम बात करते हैं कि संविधान सभा के जो कम्युनिस्ट सदस्य थे जिनका नाम था सोमनाथ लाहिड़ी। सोमनाथ लाहिड़ी को ऐसा लगता था कि भारतीय संविधान सभा पे ना अंग्रेजों की छाप है, मतलब अंग्रेजों की साया है और ये संविधान सभा अंग्रेजों द्वारा बनाई गई है, ठीक है। तो ऐसा लगने के पीछे का मेन कारण ये था कि हमारे भारतीय संविधान सभा की जो चर्चाएं थी वो 1946 से सैंतालीस के दौरान चल रही थी, आपको पता है, स्टार्ट हो गई थी। और उस समय अंग्रेज जो थे ना वो भारत में ही थे, है ना, और भारत की शासन व्यवस्था अंग्रेज ही चला रहे थे। वैसे जवाहरलाल नेहरू के नेतृत्व में भारत में अंतरिम सरकार बनाई गई थी, अंतरिम सरकार बनाई गई थी जो शासन चला रही थी। लेकिन अंतरिम सरकार जो है वो, वो कहीं ना कहीं लंदन में जो बैठी जो ब्रिटेन की जो सरकार है उसके इशारों पर ही काम कर रही थी। जो भारत के जो वायसराय थे उनके इशारों पर ही अंतरिम सरकार काम कर रही थी। तो इसीलिए लाहिड़ी को ऐसा लगता था कि ये संविधान सभा है ना वो अंग्रेजों की बनाई हुई है, है ना, और अंग्रेजों की योजना को साकार करने का काम कर रहे हैं यहाँ के जो भारतीय लोग हैं, संविधान सभा के जो सदस्य हैं वो अंग्रेजों की जो योजना है उसको साकार करने की कोशिश कर रहे हैं। इसलिए हम सभी सदस्य, मतलब जितने भी संविधान सभा के सदस्य हैं और जितने भी भारत के आम नागरिक हैं, उन सभी को इससे अलग करने की बात कही, इन सभी से आज़ाद हो जाने की बात उन्होंने कही थी। अब हम पृथक निर्वाचिका की समस्या की बात करते हैं। देखिए पृथक निर्वाचिका होता क्या है? पृथक निर्वाचिका का मतलब ये है कि अलग-अलग चुनाव क्षेत्र में हो क्या होगा कि अलग-अलग समुदाय के लोग ना अपने अलग-अलग प्रतिनिधि को चुनेंगे। जैसे कि अगर हम एक इलाके की बात कर लेते हैं, जैसे कि मैं अपने जगह की बात करूं, आजादपुर एक जगह है। अब आजादपुर में मान लो कि दो या तीन समुदाय के लोग रहते हैं, हिंदू अलग है, आ, मुसलमान है, ठीक है, सिख है, ईसाई है, सब अलग-अलग समुदाय के लोग हैं। तो पृथक निर्वाचिका में क्या होगा कि जितने भी अल्पसंख्यक समुदाय के लोग हैं या जो भी समुदाय अलग-अलग समुदाय के लोग हैं वो क्या करेंगे, अपने अलग-अलग नेताओं को चुनेंगे। जैसे कि अगर मुस्लिम है तो भाई मुसलमान अपने लिए अलग लीडर चुन सकता है, हिंदू अपने लिए अलग लीडर चुन सकता है, या फिर दूसरे समुदाय के लोग अपने लिए अलग लीडर चुन सकते हैं। ये होता है पृथक निर्वाचिका की व्यवस्था, ठीक है। अब पृथक निर्वाचिका की व्यवस्था को ना भारतीय संविधान में नहीं अपनाया गया है, हमने आरक्षण की व्यवस्था को अपनाई है। आरक्षण में क्या होता है कि कुछ समुदाय के लोगों को के लिए एक चुनाव क्षेत्र की जो सीट है वो आरक्षित कर दी जाती है, ठीक है। हमने पृथक निर्वाचिका की व्यवस्था को नहीं अपनाया है।
लेकिन जब संविधान सभा में पृथक निर्वाचिका के सवाल को उठाया गया तो वहां पे जोरदार बहस चला था। बहुत सारे लीडर्स ने क्या किया, इसके विपक्ष में वोट किया, बहुत कुछ जो थे इसके पक्ष में थे। तो जो भी पक्ष और विपक्ष में जो लीडर थे उनके बारे में हम यहाँ पे समझने वाले हैं। सबसे पहले हम बात करेंगे बी पोकर बहादुर जी की। देखिए 27 अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस की हम बात कर रहे हैं, मद्रास के सदस्य थे बी पोकर बहादुर। बी पोकर बहादुर ने क्या किया, पृथक निर्वाचिका के पक्ष में अपनी बात कही। ठीक है, बहादुर ने कहा कि भाई अल्पसंख्यक सब जगह है, हम जहां भी जाएंगे वहां पे हमें अल्पसंख्यक नजर आ जाएंगे, हम चाहकर भी उनको अपने से अलग नहीं कर सकते। ठीक है, इसीलिए हमें क्या करना होगा, अपनी राजनीतिक व्यवस्था में अल्पसंख्यकों के लिए एक ऐसी व्यवस्था करनी होगी ना, भारत में ही अल्पसंख्यकों के लिए एक ऐसी व्यवस्था करनी होगी जिसके वजह से वो भारत में औरों के साथ, दूसरे लोगों के साथ घुल मिल के रह सके, सद्भाव के साथ, अच्छे से समुदाय के साथ मेल मिलाप के साथ रह सके। इसके लिए जरूरी है कि राजनीतिक व्यवस्था में अल्पसंख्यकों का पूरा प्रतिनिधित्व हो। ठीक है, उनकी आवाज सुनी जाए, उनके विचारों पर ध्यान दिया जाए, और ऐसा जो हो सकता है वो पृथक निर्वाचिका के द्वारा ही हो सकता है। पृथक निर्वाचिका के अलावा हमारे पास दूसरा कोई रास्ता नहीं है। बहादुर को ऐसा लगता था ना कि मुसलमानों की जरूरत तो भाई केवल एक मुस्लिम नेता ही कर सकता है, उसकी जो भलाई के काम है वो मुस्लिम नेता ही कर सकता है, गैर मुसलमान मुसलमानों की देख रेख मतलब उनकी अच्छाई भरे जो भी योजनाएं हैं वो लागू नहीं कर सकता गैर मुस्लिम कोई नेता। इसलिए वो चाहते थे कि पृथक निर्वाचिका की व्यवस्था को भारत में लागू किया जाए। अब पृथक निर्वाचिका के पक्ष में जो बी पोकर बहादुर ने जो बात कही ना भाई, फिर तो जो बवाल मचा संविधान सभा में पूछो मत, बहुत गर्मा गर्म गर्मा गर्म बहस चला भाई इसके मतलब खिलाफ में। बहुत सारे राष्ट्रवादी नेताओं को लगता था कि पृथक निर्वाचिका की जो व्यवस्था है ना वो भारत को बांटने की अंग्रेजों की एक चाल थी, अंग्रेजों ने एक चाल चला था। मैं बता दूं, पृथक निर्वाचिका की जो व्यवस्था है, अगर आप लोगों ने चौदहवें चैप्टर की एक वीडियो मैंने अपलोड की है, अगर उस चैप्टर को आप लोगों ने देखा होगा तो उसमें मैंने बताया था कि मुस्लिम लीग ने सबसे पहले पृथक निर्वाचिका की मांग की थी और अंग्रेजों ने 1909 में पृथक निर्वाचिका की व्यवस्था की थी, क्योंकि अंग्रेजों की एक चाल थी, फूट डालो और राज करो, है ना, हिंदू और मुसलमानों को आपस में लड़ाओ और राज करो। ऐसी नीति को वो कारगर बनाने के लिए ही पृथक निर्वाचिका की व्यवस्था को लागू भारत में वो किए थे और 1919 में इसको और बढ़ावा दिया, इसका विस्तार किया गया था। तो बहुत सारे राष्ट्रवादी नेता यही बात कह रहे कि पृथक निर्वाचिका की व्यवस्था अंग्रेजों की एक चाल थी, उन्होंने भारत को बांटने के लिए इस व्यवस्था को लागू किया था भारत में। अब यहाँ पे आरवी धुलेकर के विचार को समझना बहुत जरूरी है। देखिए, आरवी धुलेकर जो थे संविधान सभा के सदस्य थे, इन्होंने बहादुर को संबोधित करते हुए, जो हमारे बी पोकर बहादुर जी हैं, उनको संबोधित करते हुए कहते हैं कि अंग्रेजों ने क्या किया, संरक्षण के नाम पर अपना खेल खेला। ये बहादुर के खिलाफ है एक तरीके से। अब जितने भी नेता है ना वो बहादुर के खिलाफ बोलने वाले हैं। तो आरवी धुलेकर ने बोला कि अंग्रेजों ने संरक्षण के नाम पर जो ये पृथक निर्वाचिका जैसी व्यवस्था उन्होंने लागू की, उसके एवज में उन्होंने क्या किया, अपना खेल खेला, है ना। इसकी वजह से उन्होंने क्या किया, जो अल्पसंख्यक लोग थे उनको बहला लिया, फुसला लिया।
अब इस आदत को तुम फौरन छोड़ दो, क्योंकि अब तुम्हें कोई बहकाने वाला नहीं है। ये बात किसने कही? आरबी धुलेकर ने, ठीक है। उसके बाद हम सरदार पटेल के विचार की बात कर लेते हैं। सरदार पटेल बी पोकर बहादुर की बात से सहमत थे या नहीं थे, या फिर वो पृथक निर्वाचिका के सपोर्ट में थे या विपक्ष, मतलब उसके विपक्ष में थे, इसकी बात हम कर लेते हैं। देखिए, सरदार पटेल ने कहा कि पृथक निर्वाचिका एक ऐसा विष है जो हमारे देश की पूरी राजनीति में समा चुका है। मतलब हर जगह हर अल्पसंख्यक जो है, अल्पसंख्यक वर्ग पृथक निर्वाचिका की मांग कर रहा है, इसलिए हमारे देश की पूरी राजनीति में समा चुका है। उनकी राय में, मतलब सरदार पटेल की राय में क्या था कि एक ऐसी मांग है ना जिसने क्या किया, समुदाय को, एक समुदाय को दूसरे समुदाय से भिड़ा दिया, राष्ट्र के टुकड़े करवा दिए। राष्ट्र के टुकड़े होने के पीछे का मेन कारण क्या था? कि पृथक निर्वाचिका ही, ठीक है, रक्तपात को जन्म दिया और आखिर में देश का विभाजन भी करवा दिया। पटेल कहते हैं कि क्या तुम इस देश में शांति चाहते हो? किसको कह रहे? बी पोकर बहादुर को, कि क्या तुम इस देश में शांति चाहते हो? अगर शांति चाहते हो तो पृथक निर्वाचिका की मांग को फौरन छोड़ दो। ये बात किसने कही? सरदार पटेल ने कही। अब हम गोविंद बल्लभ पंत की बात कर लेते हैं। देखिए, गोविंद बल्लभ पंत ने ऐलान किया कि यह प्रस्ताव न केवल राष्ट्र के लिए बल्कि अल्पसंख्यकों के लिए भी खतरनाक होगा। मतलब पृथक निर्वाचिका के बारे में कह रहे हैं कि ये केवल राष्ट्र के राष्ट्र के लिए, हमारे देश के लिए नहीं, बल्कि खुद अल्पसंख्यकों के लिए भी आत्मघाती साबित होगा, है ना। उनका मानना यह था कि पृथक निर्वाचिका से क्या होगा, अल्पसंख्यक ना स्थायी रूप से अलग थलग पड़ जाएंगे, उन्हें कमजोर बना देगी ये व्यवस्था, वो शासन में प्रभावित तरीके से हिस्सेदारी नहीं उनको मिल पाएगी, क्योंकि भाई अल्पसंख्यक है भाई, अपना अलग ही नेता चुन रहे हैं, उनको दूसरे लोगों से कोई मतलब नहीं है, उनके नेता लोग और दूसरे समुदाय के लोगों को भी अल्पसंख्यकों से कोई मतलब नहीं है। तो इससे क्या है कि एक समुदाय से कहीं ना कहीं कट के अलग हो जाएंगे। ऐसा कौन कहते हैं? गोविंद बल्लभ पंत कहते हैं। अब देखिए यहाँ पे सभी मुसलमान, जैसे कि हम बी पोकर बहादुर की बात कर रहे हैं, वो तो मुस्लिम थे, इसलिए पृथक निर्वाचिका के सपोर्ट में थे, लेकिन सभी मुसलमान पृथक निर्वाचिका के सपोर्ट सपोर्ट में थे ऐसा बिल्कुल नहीं है। यहाँ पे हम बेगम एजाज रसूल की बात कर लेते हैं। उनको भी ऐसा लगता था कि पृथक निर्वाचिका की जो व्यवस्था है ना, वो आत्मघाती साबित होगा, क्योंकि इससे अल्पसंख्यक बहुसंख्यकों से कट जाएंगे, ऐसा उनको लगता था। तो उन्नीस सौ उनचास तक संविधान सभा के ज़्यादातर सदस्य इस बात पर सहमत हो गए थे कि पृथक निर्वाचिका का जो प्रस्ताव है वो अल्पसंख्यकों के हितों के खिलाफ है, मतलब अल्पसंख्यकों के लिए भी ये सही नहीं है। इसकी बजाय मुसलमानों को लोकतांत्रिक प्रक्रिया में क्या करनी चाहिए, सक्रिय भूमिका निभानी चाहिए, ताकि राजनीति व्यवस्था में क्या हो सके, उनके एक निर्णायक आवाज़ मिल सके, वो भी राजनीति व्यवस्था में अपनी आवाज़ को उठा सके। तो ये पृथक निर्वाचिका की मांग को उनको फौरन छोड़ देना चाहिए, ऐसी ही डिमांड ज़्यादातर नेता लोग कर रहे थे। मैं उम्मीद करता हूं कि पृथक निर्वाचिका के जो सवाल है, पृथक निर्वाचिका को लेकर जो भी तर्क वितर्क संविधान सभा में चले थे, आप लोगों को समझ में आ गया होगा।
अब हम एनजी रंगा की बात कर लेते हैं। देखिए, उद्देश्य प्रस्ताव का स्वागत करते हुए जो हमारे किसान आंदोलन के नेता भी थे और समाजवादी विचारधारा को फॉलो करते थे, समाजवादी नेता थे। तो एनजी रंगा ने क्या किया, अल्पसंख्यक शब्द की जो व्याख्या है वो आर्थिक स्तर पर करने की कोशिश की। आर्थिक स्तर पे अल्पसंख्यक शब्द की व्याख्या होनी चाहिए, है ना। संख्या में जो अल्पसंख्यक है वो उनकी बात हमें नहीं करनी, हमें आर्थिक स्तर पे देखना है कि भाई आर्थिक स्थिति में कौन लोग दबे कुचले लोग हैं, वही वास्तव में अल्पसंख्यक की श्रेणी में आने चाहिए। तो दबे कुचले लोगों को अल्पसंख्यक की श्रेणी में रखते थे। उन्होंने ये भी बात कही कि हम चाहे भारतीय संविधान में लोगों के लिए कितने भी अधिकार बना ले, लेकिन जब तक हम उन अधिकारों को लागू करने के लिए एक अच्छी व्यवस्था भारत में लागू नहीं कर देते, तब तक लोगों के लिए अधिकारों अधिकार का कोई मतलब नहीं है, है ना। उनको, उनके लिए मतलब नहीं है कि उनको पूर्ण रोजगार का अधिकार दे दिया गया है। वो सभा कर सकते हैं, सम्मेलन कर सकते हैं, वो संगठन बना सकते हैं, उनके पास नागरिक स्वतंत्रता का अधिकार है। ये सब अधिकार का कोई मतलब ही नहीं है जब तक कि हम अपने संविधान के जो भी व्यवस्थाएं हमने जो बनाई है उसको सही से लागू नहीं कर देते। वो कहते हैं कि भाई जो अल्पसंख्यक लोग हैं, यानी कि जो दबे कुचले लोग हैं, उनको सहारे की जरूरत है, उन्हें एक सीढ़ी चाहिए, ठीक है, मतलब थोड़ा सा उनको सपोर्ट मिल जाएगा ना तो आसानी से वो आगे बढ़ सकते हैं। तो हमारे को संविधान में कोई ऐसी व्यवस्था करनी चाहिए। ये बात कौन कहते हैं, एनजी रंगा कहते हैं। सो आज की इस वीडियो में जो चार टॉपिक समझाने थे मैंने समझा दिया है। वीडियो कैसी लगी यार कमेंट में आप लोग जरूर बताना, ठीक है। वीडियो पसंद आई हो तो यार लाइक जरूर करें, शेयर भी जरूर कर दें, ठीक है। शेयर करेंगे थोड़ा मोटिवेशन मिलेगा। जैसे <clears throat> एक वीडियो और आएगा इस चैप्टर के ऊपर, थर्ड पार्ट, जिसमें हम कोशिश करेंगे कि इस चैप्टर को कंप्लीट कर लें, ठीक है। ज़्यादा टॉपिक नहीं रहेगा, तीन टॉपिक और समझाना है। एक तो इसमें हम अब आदि, जो आदिवासी है, आदिवासियों के अधिकारों के लिए जो भी यहाँ पे जयपाल सिंह ने जो बातें कही थी उसको हम समझेंगे। उसके बाद अगले वीडियो में आपको मैं समझा दूंगा कि केंद्र और राज्य सरकारों के बीच में शक्तियों का बंटवारा किस प्रकार किया गया है। और एक चीज़ और रह गया आपका कि जो हमारे राष्ट्रभाषा को लेकर जो भी विवाद थे, जैसे कि आपको पता है कि भारत का ना कोई राष्ट्रभाषा है ही नहीं, है ना, तो राष्ट्रभाषा को बनाने को लेकर जो भी तर्क वितर्क भारतीय संविधान में चले थे उसको भी हम आखिरी वीडियो में ही समझेंगे। तो अगली वीडियो में ये चैप्टर पूरी तरीके से आप लोगों का कंप्लीट हो जाएगा और आपका जो ट्वेल्थ क्लास हिस्ट्री का जो सिलेबस है वो भी उसी के साथ कंप्लीट हो जाने वाला है। तो आप लोग खुश हो जाए यार, ठीक है। एक वीडियो और, और सिलेबस आप लोगों का कंप्लीट। उसके बाद बहुत सारी चीज़ें होंगी भाई, Roshan Shah Study Point पे आप लोगों के लिए बहुत सारी चीज़ें करवाई जाएंगी। एमसीक्यू सीरीज स्टार्ट करने वाले हैं, इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस जो भी चैप्टर के हैं वो होगा, सैंपल पेपर्स आपको मिलेंगे, टेस्ट पेपर आपको मिलेगा, बहुत कुछ मिलने वाला है भाई Roshan Shah Study Point पे, ठीक है। तो आप लोग चैनल से जुड़े रहे, इसी तरीके से आप लोग वीडियोस को शेयर करते रहे, सपोर्ट करते रहे। मिलते हैं फिर आप लोगों से अगली वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, अपना ख्याल रखें।